समान उम्लियों वाले हैं तेरे नाखून गुलाबी है और तेरे मद्ध से उठे वे पाओं तो बेहत मधूर है ऐसे है तेरे चला कमद के गोपाला तेरा नृत मधूर है तेरी मृत्ता मधूर है और हे मधूरा अधिपती तेरी तो हर बात मधूर है नूत्यम मधूरं सक्ष्यम मधूरं मधूरादीपते अकिलम मधूरं मधूरादीपते अकिलम मधूरं एक नईया तेरे गीत मदूर है तेरे तन की कांती जैसा पीत अमर वह भी मदूर है तेरा भीजन मदूर है उचे भीजन करके हुए देखना मुझा सुर्व के धर्शन करने है आता भी माभात्य गुवर्णाम अपने और आप सब के इस्कूर मादब्द्द्ध गुवर्णाम योगेश्वर भगवान श्री कुछ्न के चल्णों में परड़ाम करते हुए तरवदन वेधन की मैं उनकी वारी को कि थोड़ा बहुत समझभा हूं आज हम महत्पून विशय का अधियन करेंगे अधियाई सुला का अधियन करेंगे नरक का रसुद शक्तियों को समझने की कोशिश करेंगे और उस सबसे पहले जिस गुरू के पिताब से हम सब सीखते हैं मनुबर प्राप्त करते हैं इसको यहां नहीं यहां रखते हैं अधियन का अधियन का वंदन और उन से आग्या लेकर पिर हम अधियन प्रारम करेंगे अधियन का वंदन गुरू आए क्या मुख्षा गुरू के बाद गुरूर ब्रह्मा गुरूर देवो अ महेष्वरा गुरू सक्षा परद्रह्मा तस्मैशी कुरणि नवाँ गुरू देवो दया दो दीनन को शरणा गत लो मिरे जीवन गुरू दया दो दीनन को शर्णा गत लो मिरे जीवन को गुरू दया दो दीनन को शर्णा गत लो मिरे जीवन को गुरू दया दो दीनन को गुरु देवा, गुरु देवा, गुरु देवा, गुरु देवा गुरुदेवा, गुरुदेवा तुम दीपक लेके खड़े को थे मैंने अंधियारा उद्र ही चुना तुम दीपक लेके खड़े को थे मैंने अंधियारा उद्र ही चुना तुम दीपक लेके खड़े तो थे मैंने अंधियारा उद्र ही चुना गुरुदेवा, गुरुदेवा, गुरुदेवा गुरुदेवा, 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 गुरुदेवा तुमने मुझे कर्म की राह तो दी मैंने ही तब को छोड़ दिया तुमने मुझे कर्म की राह तो दी मैंने ही तब को छोड़ दिया उर्देव क्रपादो छूठन को उर्देव क्षमादो छूठन को शर्नागत लो मिर जीमन को उर्देव जया लो दीनन को गुरुदेवा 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 ग जीवन के इस दोरा है पर एक तुम्ही सहारा ओ गुरुवर जीवन के इस दोरा है पर एक तुम्ही सहारा ओ गुरुवर पस राह दिखा दो अंधन को पस राह दिखा दो अंधन को शर्णागत लो मिर जीमन को अंधन को हरे राम हरे राम राम वह ररे Harriet, आयुज्छ, इत्रक्तोश तियुक्तिन ने पूभे इसलिए लिए भातां educator कि और नंहिछ भी तुक्तिन कुछरेणी भी ओते. Hare, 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 Ram, Hare, Ram, Ram, Hare, Hare Hare, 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 Shab, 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 Hare, Hare Shri Krishna Govind, Hare Puraare Enath Narayan Vasudeva Shri Krishna Govind, Hare Puraare Enath Narayan Vasudeva Shri Krishna Govind, Hare Puraare Shri Krishna Govind, Hare Puraare तेनात नारायन वासुदेवा शेक्विष्ण कोविंद हरे मूरारे तेनात नारायन वासुदेवा गुरुदेवा, गुरुदेवा, गुरुदेवा गुरुदेवा, गुरुदेवा, गुरुदेवा गुर्देवा, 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 गुर्देवा गुर्दे भगवान की, जै योगेश्वा श्री कृष्णजी की, जै आज की कक्षा में प्रवेश करते हैं, अध्याई सोना का अध्यान करते हैं, और बहुत सारे प्रशनों के उत्तर, श्रेकृष्ण हमको लगातार देते हैं, वो एक अलग बात है कि हम अपनी मानिताओं के परे नहीं जा पाते हैं, इसलिए श्री कृष्ण की जो सोंच है, उसको हम समझ नहीं बाते हैं, और श्री कृष्ण ने, हम क्यों नहीं समझ पाते हैं, अज उस विशे पर भी बात की हैं, तो हम उसको समझने की कोशिश करेंगे, पौलिम बढ़ेंगेंगेंगेंगेंगें संवाद चल रहा है तेर्वे अध्याय से जैसे पूर में भी चलता है और यहां सीधे भगवान बिना किसी प्रश्ण के सीरे उत्तर दे रहे हैं कैसे श्री कृष्ण कहते हैं भय का सर्वता अभाव पनुष्ण को भैहीन होना चाहिए यदि वो भयातूर है तो उसको अपने भगवान पर विश्वास ही नहीं है इस खोड़ सोच के देखिए मैं कह रहा हूं इसलिए मत सोची है खोड़ सोची को जीवन मिर्थ का लाभानी का बहुत अधिक भैह होता है पॉंशेसली चलना एक अलग बात लेकिन एक्स्ट्रा कॉंशेस जब व्यक्ति हो जाता है तो इसका मतलब उसको अपने भगवान पर रुश्वास नहीं है तो कहता कुछ भी रहे लेकिन उसके अंदर करता भाव है डूर का भाव उसके अंदर है आइंड़ डूर अन्यता वो भगवान पर चलता छोड़े अपना कर्म करे अपनी कैल्कुलेशन करे और अपने मार्क पर आगे बढ़ जाए वागतां है यह नहीं लट इसकी तो पूछते हैं और जफ़ी तो पूछते हैं लेकिन डटे हैं इसका मतलब कुछ करने की इच्छा है और कुछ नहीं तो श्री कृषिन सखा से कब गुरू और गुरू से भगवान हो रहे हैं उसी के प्रताप से उसी के तेज से हुआ है अपने रत पर तिके हुए है और यही मनुश्य धर्म के स्थापना करते हैं बाकी तो गरस्ती भी नहीं चला पाते हैं तो जो जो मनुश्य भैयातुर रहता है भैयांकरांत रहता है और लवेज फिर्स today इसका मतलब साफ है कि वो धॉंग करता है लेकिन विश्वास इश्वर कर उसको नहीं है अन्यता कदम बढ़ाता निकलता और कहीं कहीं इशवर उसकी मदद करेंगे इस विश्वास के साथ वागे भगता है कमजोर विकती इशवर का भट नहीं हो सकता हो इशवर के गीत गा सकता है लेकिन इशवर से उसको भख्ती नहीं मिलेगी श्रीकिशन ने कि तुमा स्पष्ट काया तैंद होगा हजार लोग मुझ में मैं बसते हैं कि मैं सब में बसूं यह आवशक नहीं को यह जो बहुत सारी आजकल बाते चलती हैं कि कलयोग में भगवान ऐसे खर्ण दे कंधे दे देते हैं तो एक दो शेलोक कर देते हैं वह कहां गीता पर तो कोई संदे है ही नहीं गीता में भगवान श्री कृषिन इस बात को स्पस्ट कह रहे हैं कि लोग मुझे से प्रकट होंगे मुझे में समा जाएंगे लोग मुझे में बसते हैं मैं लोगों में बसूँ या विशक नहीं है यांए भगवान इस पस्ट का है कि वोए इकुछ थास दोगों में स्पस्टे और तहीं साफ कहरे हैं नहीं तो हर लोभी और लालची नमप सब भगवान के भगते हो जातेlor सब में बस जाते हैं आए नहीं बस तो इसिको आगे और बढ़ाते हैं हम निर्भे हो गए निर्भे होने का मतलब घमंड लेका चाहिए निर्भे होना एक अलग बात है वनमरता के साथ निर्भे रहना और अपने हर कारे के लिए शमाम देही जो हम लोग अक्सर कहते ही हर चीज में लिखते हैं या कहते हैं तो वह प्षमा तीज से जादे तीज नहीं हो सकता क्या तो हम प्षमा मांगते रहें लेकिन निर्भेता के साथ आगे बढ़े निर्भेता का मतलब घलत काम करना नहीं है जो मेरी थोड़ी बहुत बुद्ध कर रही है मैं उसके अधार पर समझाने की कोशिश करता हूँ निर्भे ऐसे तो कह दें भे का भाव लेकिन ये भे क्या है कोई चीज हो ना जाए उसके होने से पहले ही संदेहुत पन्न हो जाना और अपने आपको कवच्च करना शुरू कर देना या अपने आपको प्रिटेक्ट करना शुरू कर देना ये भे मिर्ट कब है सबसे सरल है से समझना मिर्ट कब है अभी तो मिर्ट्य आई नहीं लेकिन अभी पैसा जोड रहे हैं अभी से हम घर जोड रहे हैं और इतना जोड रहे हैं कि उसके चिंता में इतने घुल गए कि अब वो जल्दी आएगी इश्वर पर विश्वास नहीं है हमें अपनी संता और अपने लोग पर भी विश्वास नहीं है हमें पृतियेक अस्तित्त पर भी विश्वास नहीं है यानि हम ईश्वर की काइनात पर ईश्वर की श्रस्टी पर बिल्पल विश्वास नहीं करते इसलिए हम सारी जिम्मधारी लेते हैं और फिर कहते हैं जो करता है यो इश्वर करता है कि धोंग है कि हर व्यक्ति अपने आपके उतना ही सुप्षित्व है जितना मैं है इश्वर की उस पर उतनी ही कृपा संभव है जितनी मुझ पर है लेकिन अभी आपके अंदर संकल्प आ रहा होगा दीरे दीरे पीछे करकियों से लेकिन कमरे से बाहर जाते ही फिर चूप के लिए करना पर पूते के लिए अगर छे कमरों का मकान नहीं किया तो जीवन विकार हो गया क्या परदादाने कुछ नहीं किया यानि मैं पर पूते पर जो ईश्वर का अस्तित्व है वो भी ईश्वर का उतने ही बड़ा अंश है उस पर मुझे विश्वास नहीं है यानि तो मुझे इश्वर पर विश्वास नहीं है, इसलिए मैं जोड रहा हूं बाकियों के लिए, नियुंतम दाइत्टुका पालना, ये मेरा तव्वे है, उसके अधित मेरा कोई कर्तव्वे नहीं है, आगे इश्वर ये इच्छा, अगर ये विचार है, तब ठीक है, और सब नहीं करके दूँगा ये विचार है, तो हमारी भक्ती में धोंग है, इश्वर पर हमारा कोई विश्वास नहीं है, जब विश्वास नहीं है, तो भक्ती ही नहीं होगी, जब भक्ती नहीं है, तो इश्वर पर कोई अनिकार नहीं है, और इसलिए इश्वर साफ कहते हैं, चाहरकर के भगत्त हयों हैं और मैं का उसी भगत्त को मांता हूं जो सर्वा सव़रपण AH मुझे डर देता है कि एक शब्थ में कहते समद्थ है जो और-ब लोग मुझे में बसे मैं किन में बसता हूं यह अलग उद्म सब में नहीं वस्ता हूं नहीं तो हर तीर त्यात्रा पे जाने वाला व्यक्ति तीर त्यात्री थोड़ी होता है तूरिस्त भी तो होता है परियतक क्यों कैसा है अजय प्रियतन भी होता है अगर प्रियतन नहीं होता तो बड़े-बड़े होटल्स या कमफर्ट जोन्स क्यों खुलते हैं और अगर खुल भी गए तो हम उसमें क्यों जाते हैं जाते हैं इसलिए कही न कहीं कमफर्ट जोन के कामना है लेकिन ईश्वर्ट की गोदे की कामना नहीं ह गहरी बात है और बड़ा कचुसत्य है तो विनम्रता पूर्वक भाई से मुक्त रहना और जाने अन जाने में किये गए समस्तकारियों के लिए इश्वर्द से ख्शम अमांगते रहना मेरे पुर्वक शमाम रही आप लोग ने देखा है जगा जगा दिखावा दिया ऐसा व्यक्ती धीरे धीरे भक्ती प्राप्त करता है मनुष्य है सुच चिंता तो होगी लेकिन एक स्थिती पे आकर वह चिंता घुल जानी चाहिए इश्वर के लिहान में कई कि कर्ष independence किया कहते हैं है कि इसकी किन को भक्ती प्राप्त हाइं यह बात चब रही है इन की को सवर्ग प्राप्त होता निरक प्राप्त नहीं होता यह बात चल दिए अन्ताकरण की पूल निर्मनता अन्ताकरण क्या है ये आप सब लोग जानते ही हैं अन्ताकरण चातुष्ट इसको कही दीजी तो और अच्छे से समझ में आएगा अभी इस पर चर्चा करेंगे और तक तो ग्यान के लिए ध्यान योग में निरंतर द्रड़ विस्थे थी फिर्दे पे हात रखकर भक्त समाज ये बताए जो यहां जुड़े हैं जो यूट्यूब से जुड़े हैं केवल वो ही नहीं मैं संपून सनातन भक्त समाज की बात कर दो ध्यान कहा है ध्यान कहा है रम कैसे रहे हैं जब ध्यान ही नहीं है तो रमेंगे नहीं अपने इश्ट में रमना सम्भवी नहीं हो सकता क्योंकि जिस वक्त हम ध्यान के लिए बैठेंगे इश्वर के लावा सब चीज़े याद रहेंगे इसलिए क्रिया शीर्ता हमारे को जादा पर भावित करती है दीपक जला लो अब फल ले आओ अब फूल ले आओ अब उसकी डांट लगाओ अब उससे धागा मंगाओ अब धागा लेके किलोमीटर घुम के आओ अब नारियल चड़ाओ अब नारियल मत चड़ाओ अब नारियल का समय निकल गया है अब पानी चड़ाओ ये क्रिया हो रही है इस क्रिया में मन लग रहा है भक्ती नहीं हो रही है कैसे होगी आप एक बड़े प्रसुद्ध तीर्थ में जाके लाइन में लगे हैं और पीछे कोई धक्का मार आप तो आए ध्यान में और ध्यान में और पीछे धक्का लगया भक्ति कहां होगी नहीं सकते होगी शोर भक्ति कहां से होगी होई नहीं सकते होगी चाट पकोड़ी की ठका ठक भक्ति कहां से होगी मन एक मैच्पूर्ट चो हमारी इंद्री है यह बक्ति कांजी, वहाँ एकांत नहीं है, उच्छोरा है, और कैसा श्छोर है? विपलव वाला श्छोरा है वह भजन का श्छोरा नहीं है, भजन की मधुर्तान नहीं है जो आप नाहद जागरत करें, वह श्ऻोर है, विशुद्ड श्छोर है मैंने इसलिए यहां जगा जगा लिखाया हुआ यह दुपी मैं भी असफल रहता हूँ आप लोगों को चुप कराने में अधिनी आवास में बहुते है अना हाथ जाग रहता हूँ और जितना लाउड होते चले जाओगे कई लोग मिलके जितने लाउड होते चले जाएंगे उतना ध्यान हटेगा क्रिया में मन लगेगा क्रिया में आपको ध्यान नहीं करना है ध्यान टफर है नेक्स लेवल की चीज है ध्यान लगने ही नहीं क्रिया में मन बहुत लगेगा तो क्रिया करने के बाद ध्यान कर लीजे तब जाने का समय हो जाए या खाने का समय हो जाए ये ठक चुके होंगे इसलिए श्री कृषिन लोगों को प्राप्त नहीं होते हैं गाने गाते रहो कथा सुनते रहो सुनाते रहो थोड़ी देर के लिए भक्ति भाव का जागना वश्य होगा आपने जो कथा मनीशी है उनको सुनकर लेकिन उसके बाद फ्ररर देगा क्योंकि वो आदत नहीं है तब ग्यान के लिए ध्यान योग में नरंतर एक दड़ इसके भी चाहिए होती है वो नहीं प्राप्त होती है दूसरी बात है सात्विक दान जिस दान के पीछे कामनाय होती है वह सात्विक दान नहीं होता है आजकल ऐसे ही होता है कामनाय जादा होती है मैं यहाँ पस्तित जन समू की बात नहीं कर रहा हूँ मैं सामान में बात कर रहा हूँ आपके मित्र, रिष्टे नाते, सब मैं सभी की बात कर रहा हूँ कि मैं स्टली समशामेंद करा रहा हुआ किrodग वब में लोग नहीं हो चॉक्णुसिव नहीं हो इस पॉपलेशन की बात कर कर रहा हु हुप नहीं है इंडरीयों का दमन हुप है कर दो है धीरे धीरे शुरू होता है और मैं कहता हूं जीवन का सबसे पहला अनुसाशन हम जब सुखर उठते हैं तो बिस्तर साफ करके अजिस्ट करने शे शुरू होता है हमने चपब कैसी रखी, हमने बिस्तर तह किया कि नहीं किया पुरुश्वें तो क्या हुआ कैस्तरी की जिम्मेदारी है बिस्तर साफ करना तब है उसको समेटना यहां से अनुसाशन प्रारंब होता है यह कारे यदि आपने खटा-खट किया तो चैतनी ने ता आनी शुरू होती है और फिर बाकी काम आप थोड़ी सी भी कोशिश करेंगे तो आगे बहुते चुरूगे और वहीं आलसी व्यक्ति सबसे पहले जब उठता है तो तो कई करवटे बदल के उठता है मुश्किल से उठता है नौकरी या स्कूल कॉलेज की वज़े से कंपल्शन की वज़े से और उसके बाद बिस्तर जेप है कि उसे पता है कि यह उसकी जिम्यदारी नहीं है ऐगी बिना पैसे की से विकार होतरी अपना कारे हम नहीं करते है यहां से जब हम अपना तारे ठोक पीट के अपने आपको करना श고 करते हैं यहां से उन्भियों का निग्रहे शुरु होता है अनयथा तो सोच में है सब को कि तो कि सोचते रहो ख談 की पुला बनाते वर पक जाएगा खावी लोगे पीट भरेगा नहीं भरेगा तो कि वो ख्याली पुलाता है कर्मन्स के पीछे नहीं था भगवान आगे क्या कहते हैं इंद्रियों का दमन भगवान देवता और गुरु जनों की पूजा तता अगनी होत्र आदी उत्तम कर्मों का आचरण एवंवेद शास्त्रों का पठन पाठन तता भगवान के नाम और गुरों का कीर्तन सोधर्म पालन के लिए कश्ट सहन और मुका कंपट जोन से निकले बिना विद्यारजन नहीं होगा धनारजन भी नहीं होगा ध्यानारजन तो बहुत बड़े का और हम सब लॉट धेर के comfort zone में घुशना चाहिए जब comfort zone परिशान करता है तब हम बिलखते हुए थोड़ी देर के लिए आ जाते हैं भगवान शरण में ले तेरी भग्ती तेरा ये तेरा वह लेकिन चूक एक आधत पड़ गई है मचली की तरह है या जल के कीड़े की तरह है या कि वह भाग कर वहीं जाएगा हम भी फिर भाग कर अपने comfort zone में चले जाते हैं और उसके लिए हम बहाने तयार करते हैं आपको जस्तिफाइ करने के लिए कि बाहर बहुत कष्ट है मुझे बहुत कष्ट है वह बहुत करते हैं अपने आपको जस्तिफाइ करने के लिए कि बाहर बहुत कष्ट है, मुझे बहुत कष्ट है, मैं कुछ नहीं कर सकते कष्ट जेल रहा हूं इसलिए मैं कम्फर्ट जोन में थोड़ा सा आ जाता हूं लेकिन जिन लोगों ने जीवन में बहुत उचाईयां चुई कभी ने पढ़ो यह बहुत कष्ट में चीज़ उससे घबराए बिना कारे करते हैं बागी तो भागयवान ही है किसी कारणा से लग गए अपने चलती रही गाड़ी उससे जादा उनका का इसका ने नहीं यह भी कृष्ट जी आगे जाके कहते हैं कष्ट सहन और शरीर तथा इंद्रियों के सहित अंता करण की सरन्ता फिर अंता करण शब्दाया अंता करण के कितने विभाग हैं अभी मैंने बोले था ना अंता करण चार तुष्ट से तीन कासे होगे चार ही होंगे पहला क्या है मन मन क्या है है अब डिоп मन क्या है मन हूटा कहा है मन रहता कहा है अब आज यह मत कहना ओस्ट मरा महड़ी के अंदर रहता है यह सब सुनने के लिए नहीं श्री कृष्न का ध्यन यह सब और चुनने के लिए नहीं है इं कर अच्छा कि इत्तों का है कि मैं आपको पांच लाग लोग का सर्वे करने को देता हूं जरा बताओ कितनों का है शायद एक आपका निकला है तो कह नहीं सकता हुआ हमान इश्वर में जिसका रहे ले है तो सिद्ध हो जाए हमेशा चलाएमान होता है उसी को तो स्थेर करना है यानि स्थेर हो सकता है उसके अंदर यह वर्चू है अगर यह वर्चू होता ही नहीं तो प्रुशन इसके बारे में बात ही नहीं करते कि अब दिन में पांट साथ बार तो कहते हैं मन नहीं कर राज कॉलेज जाने का मन नहीं कर राज नौकरी पर जाने का इसका शोधन हम नहीं किया नहीं तो पचीस तीस साल का जीवन जीने के बाद एक सटीक परिभाषा निकल कर सामने आनी थी इसका मतलब हम कितना कम सोचते हैं हमें कितनी कम गहराई और हम बात करते हैं आस्ता और भक्ती की सटीक उतर चाहिए मन इंदरियों को प्रभावित नहीं करता है अकर इंदरी से उत्पन है मन तो मन इंदरी को क्यों प्रभावित करता है पूरी बात सोचे तब तर सोचने में तो आनन्द आएगा यह सोचना परिक्षा नहीं है यह एक्जाम इसमें हम आनन्द खोज रहें क्रिश्न क्या कहना चाहते हैं हां बस इतना जरूर है कि दख तर रुदर रुदर हर ना करें समय उसे बेश्च हो जाता है लेकिन मन अच्छा दूसरा क्या है भाकी लोग भी तो आये हैं बोलो दूसरा क्या है उन्होंने तो बोल दिया भाकी लोग मतलब सब सम्मे करनी थो रहें दूसरा क्या है? यहां नहीं है. मनें पूछा दूसरा क्या है? आपने चारों बता दी. दूसरा क्या है? अध्यात्म को समझने के लिए या किसी भी विश्य को समझने स्टेप बाइच चलना पड़ता है. तन? लो. अन्ताहगरुन में तन कैसे आ गया? अंदर कौन सत्तन है? आत्मा? कुछ भी? सोचो, सोचो. मैं आपको एंकरीज कर रहा हूं सोचने के लिए. बुद्धी. मन बुद्धी. मन क्या है? विचार. किसी ने कहा था. यानि, कल्पना. इमिजिनेशन्स. जिसके बिना कुछ नहीं हो सकता. लेकिन उससे सब कुछ नहीं हो सकता. क्यूँ दूसरे स्टेप पर आना है. दूसरे स्टेप क्या है? बुद्धी. कहीं रुको अब तीसर चौथर पर मत जाओ. I am not enumerating all the characteristics. Second point. Now we have to go into deeper explanations. बुद्धी उसको मूर्त रूप देती है. मन की जो कल्पनाएं हैं, बुद्धी उसका न्यामन करती है. उसको मूर्त रूप देती है. मूर्त रूप देती हैं, इसका क्यार्थ हुआ? अभी ज्ञान नहीं आया है. मूर्त रूप हुआ है, कल्पनाओं का मूर्त रूप, यानि? मैं कहूं कि शरीर में बुखार है, इसका मतलब क्या हुआ? तो अनुसिया कहेगी, फीवर है. मूर्त रूप कल्पना करनाओं? अक्षन नहीं हुआ. अन्ता करण में अभी अक्षन ओरिंटेशन नहीं है. अभी निर्मान हुआ है. इसे कहते निर्मान. जब आप अपने इमेजिनेशन को कंसॉलिडिफाइ करते हैं, तो निर्मान होता है. यहां से मानिली जी, आपको अमेरिका जाना है. यह कल्पना है. अब आपने उसकी प्लैनिंग की पूरी. यह बुद्धी है. और बुद्धी का जो अगला स्टेप है, यानि प्लैनिंग का जो अगला स्टेप है, जिसे मेटिकलिस्ट प्लानिंग बोलते हैं, वो क्या हुए? विवेक, मेटिकुलिस्टनिष, कुछ भी प्लान थोड़ी कर लेंगे हैं. अम हमें मेरिका जाना तो अस्टेलिया होते थोड़ी जाएंगे. यह चीन होते थोड़ी जाएंगे. तो हम एक consolidated planning कर रहे हैं विवेक ये विवेक का जागरण बुद्धी में होता है और लोग कहते हैं कि ग्यान भक्ती के सामने शुन है लेकिन भक्ती करने के लिए भी तो ग्यान चाहिए मैं यही तो बार बार खहता हूँ किसकी भक्ती करोगे भई एक साधू निकल पड़ा घर से किसलिए निकला उसे भान था फिर ग्यान भी था फिर उसने भक्ती की तो भक्ती श्रेष्ट है ये तो मैं मानता हूँ लेकिन ग्यान से भक्ती विचलित हो जाती है ऐसा नहीं है ग्यान से ही तो भक्ती आएगी श्री कृष्ण तो फिर कुछ भी नहीं, बेकारी कुछ कह रहे हैं फिर तो श्री अर्जुन भक्त भाव दिखाते, पूजा करते, रितुफल चढ़ाते, ताम्बूल, सुपारी, ये सब करते, फूलों की माला पैना देते, और युद्जीत जाते, यहुआ, इसका मतलब क्या कर्म करना है उसका ज्यान, तो बुद्धी से निर्मान होता है, और सही निर्मान हो इसके लिए विवेक चाहिए, इसलिए विवेक बुद्धी का इंतिकरिल पाठ है, और साधक की बुद्धी जितनी बढ़ती और खुलती है, विवेक का जागरण उतना बढ़ता चला जाता है. otherwise आप कुछ नहीं कर पाएंगे आपका विवेग सिमित हो गया तो धर्म की स्थापना नहीं कर पाएंगे धर्म क्या यहीं नहीं समझ पाएंगे ठीक है तीसरी चीज चित चित मतलब शरीर अंताह करण में कहीं शरीर नहीं है इसलिए तो अन्तहाय हो चित क्या है चित का मतलब एकागरता तो चित की वरत्या क्या है मतलब कॉंशिसनेस नहीं है चित कॉंशिसनेस इस दे ट्रांसलेशन अफ चित कॉंशिसनेस को एक्स्प्राइन करो अच्छा फिर क्या लगना चाहिए क्या लगना चाहिए मन से तो निर्मार तक आ गए फिर मन पर चले गए इसे नहीं जो श्रिकुष्ण के भर्त हो श्रिकुष्ण के स्टाइल मोलें क्या लगने चाहिए ध्यान नहीं आप उसे क्रिया में ले क्यों आए भाई चित का अर्थु पुछराओं में क्या अर्ए एक बोलो हां हिलता है हिर्दे चित मतना हिर्दे और हिर्दे तो एक लिंब हुआ शरीर का हिस्सा है हिर्दे जिसमें पंपिंग हो रही है वाल्व्स हैं आठ्रीज हैं ग्वेंस हैं हम अंता करण में कह रहे हैं कि वहां कोई पार्ट अफ बोड़ी है ही नहीं द्रण निश्य कैसे हो गया चित मतलब द्रण निश्य कैसे हो गया सोचो श्री कुछिन कोई सहरत बात ऐसे नहीं कह रहे होंगे उसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक होता है श्री कुछिन की हर बात के पीछे एक बहुत बड़ा लॉजिक होता है जब श्री कुछिन ने इंद्र के आदेश की अविहिला की है तो एक बहुत बड़ा लॉजिक है और उसकी तैयारी करते हों यानि को वर्धन किसे किसे ऐसे ही नहीं समझ सकते हैं मैं भी समझा नहीं हूँ प्रियास कर रहा हूं लेकि चित का अर्थ क्या है यह बताओ बटक जाएंगे दर चित का आर्थ है स्वभाव कैसा जो संसकार से उत्पन्न हुआ है यानि जब हम एक कारे को निरंतर लगातार करते रहते रहते प्रते रहते करते रहते तो हाँ संसकार वं जाता है इस वह वह संसकार वाटता है यह आ है तो वह सभाव को च्ट कहते हैं सभज में आया नहीं आया तो और डिस्कुस करेंगे मैं आपको इंकरेश करता हूं कि अपने शब्द अपनी परिभाशाएं अपने रस्ते चुनिये संकोच छोड़िये श्रिकृष्ण मना कर दिया ना शुरू में बात को कहते रहे यह मैं सोचे गलत हो जाएगी कहिए वने दीजे गलत गलत सही तो सही की तरफ जाता है मनुश्य तो चित सुभाव और यह तातकालिक सुभाव नहीं है हाँ संसकार जनित सुभाव यानि जो आदत पड़ गई है यह नेगटिव भी हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है हमें इसे पॉजिटिव बनाना है और इसी को कहते हैं संसकार कैसे हैं यही वो चीज़ है चित और इसी चित की वृत्या होती है और यह चित उन वृत्यों की अंते मवस्था में जाकर स्थर होता है कौन सी पांच वृत्या है कित्ती तो चार यू रहेगी कौन सी निरुद्ध हुआ एकागरत चौथी वृत्ती है पांच में निरुद्ध जब आप पांच में वस्था पर आते हैं तो संसकार डिवलप होता है यही कारण था कि हमारी जो पंच कोशिये सिक्षण विवस्था थी या पंच कोशिये गुरुकुल सिस्टम्स में पेड़गोजी था थी वह बहुत सफल थी क्योंकि हम संसकार उत्पन न करते थे आज हम नहीं कर सकते किसी ब्रले में हो जाएं हो जाएं हम उत्पन नहीं कर पाते हैं क्योंकि उसके लिए क्या चाहिए कस्ट को सहिन करना अध्य गुरुजी डरते हैं कस्ट देते हुए क्योंकि उन्हें ना कस्ट सहन करना पड़ जाए दुबारा से हम भूल गए ना उन चीजों को जो कृष्ण कह रहे हैं हमने भूल गए तो जब आप कस्ट सहन करा ही नहीं सकता गुरुजी तो क्या मन क्या बुद्धी क्या विवेक और क्या चित्त से सिमस्कार निरुत नवस्ता जब आ गई यानि अब विचार ठम गए उससे ठीक पहले एकाग्र एकाग्र का अर्थ क्या हुआ दोन से कॉंसेंट्रेशन यह उसका ठ्रांसलेशन हो एकाग्र का अर्थ मैंने पूर में भी बताया है एकाग्र का अर्थ क्या हुआ उसके शब्द में ढूनो ना एक अग्र एक विचार और बाकी विचार क्या हुए फिर? क्या हुए? निरुद्ध हो गए रुख गए वही एक विचार लेके आगे बढ़ता है तो जैसे हम भगवान के सामने जाते हैं तो हमारी भिख्षा भी एकाग्र नहीं रह पाती है कुछ भी कमी रह जाए तो मैं तुमारे पास फिर आंगा फिर कर देगा है यह काग्र नहीं हुआ यह भ॥ नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ क्यों कि व्रत्या नियंतरन में नहीं है नहीं तो जीवन में बहुत सारी चीज़ उतनी कठ़न नहीं है एक समान्मे बुद्धी के व्यक्ति के लिए भी अगर उसके विचार एकाग्र हो जाते हैं तो जीवन में कठ़नाईया 50% वेसे ही खत्म हो जाते हैं लेकिन हम भाग थे बहुत हैं जार उधर इसलिए विचारिक आगर नहीं रहता है आगे बढ़ते हैं उसके बाद चौथा चौथा क्या है अन्ताकरम एंकार एंकार का अर्थ जोर से बोली है निस्सितों के बोली है हमसे बैठे बाचित कर रहे हैं भगवान की हाँ अध्यात में एंकार का अर्थ अलग होता है दर्प घमंड अभीमान यह अलग शब्द है एंकार एंकार एंका जानी मुझको मेरा घ्यान वह है यह यह ग्यान यह एंकार जब हम भाषा सामान भाषा के रूप में प्रियोग करते हैं तो उसको दरसल्म घमंड यह दर्प के रूप में प्रियोग में लाते हैं गर्व पॉजिटिव करनोटेशन है गर्व है मुझे मेरे राष्ट पर गर्व है मुझे मेरी संस्कृति पर गर्व है घमंड नहीं कहेंगे वह यह निगतिव है क्यों दर्प घमंड आदी ये वो शब्द है जिसमें सामने वाले को नीचा समझा जाता और अध्यात्पिक व् पांधार अधार नहीं होती चाहने कोई रंग हो जाये कोई दद लोग चाहे कोई जाति हो क्योंकि यह सब शरीर कहीं कि है Ok तो हमंता करांड की बात कर रहें उस्वरीद की नहीं कर रेऊ Lehr 2 1 एहन से लंगता है तो अगर आप इतिमोलोजिकली देखेंगे आज की भाशा के अनुरूप देखेंगे तो एहनकार का मतलब भी वही है रावन में बड़ा एहनकार था उसको कहिए दर्ब या घमन स्वम का भान उसे होता तो वह कभी गलत रस्ते नहीं जाता और जो रावन के बारे में सिर्फ एक चीज़ कहते हम शिव का बड़ा ये था शिव का बड़ा वो था ये था लेकिन बस एहनकार की वज़े से मार गया रहा है रह चरत्रहीन था वो उसको स्वम का भान ही नहीं था क्या किया उसने वेदवती जी के साथ चरत्रहीन है केवल वो घमंड ही नहीं है उसका केवल वो दर्पी ही नहीं है चरत्रहीन है चरत्रहीन था की पराकाष्ठा है वो भीष बदल के क्यों गैस्त्री को उठाने रावण भी तो वही लब जिहाद कर रहा था रूप बदल के गया क्यों कर रहा था वैसी जाता और कहता कि माते चलो मेरे साथ माता का उसने कहता कि प्रभु राम को लीला दिखाने दीजे माते मेरे साथ चलिए और उनको आदर से लगता वहां पर अधमकाता नहीं तो वह चलित्रहिन व्यक्ति है केवल घमंडी नहीं है चलित्रहिन की पराकाश था इसलिए बाली बैश्ट करके जब ढ़ाया था तो बाली का दोस्त बन गया था गमंडी व्यक्ति का जैसे गमंडी टूटता है वो डिप्रेशिन में आ जाता है दो बहुत बड़े उधारण है रामायन सहस्तरार्जु अपरुशु राम कभी इस पर बड़े डिटेल से चर्चा करेंगे कि दोनों की सोच और रणनी तमें अंतर क्या है क्यों एक इश्वर समकक्ष भगवान सुरूप जैसे हैं और दूसरा उन भगवान से मारा जाता है ये वंच का नाश होता है समस्त क्षत्रियों से धर्ति खाली कभी नहीं हुई है ये वंच क्योंकि उसने प्रतारित किया था खैर इस पर चर्चा फिर कभी करेंगे अभी तो हम यहां बात कर रहे हैं तो हमने जो चौथी बात की वो क्या है यानि मैं क्या हूँ मुझे मेरे बारे में क्या क्यान है अध्यात में एहमकार का यह प्रियोग होता है अध्यात में कितना दम होता है और उसी का अगर हम गलत प्रियोग करेंगे तो हम नुकसान उठाएंगे भाशा पर इसलिए पकड़ोना जुरूरी है भाशा को लेट गो जैसी चीज नही कर ली चाहिए अब सामने कोई चला जा रहा है अचाना कि बहुत बड़ा बहुत बड़ा गड़ा आया खाई जैसा आया पीछे से कोई ऊच रहा है पीछे से कोई बोला खाई है जो चल रहा है उसके लिए उस शब्द का अर्थ दूसरा है बोले हाँ चार पूरी खाई है वो कहा रहा है नहीं नहीं खाई है बोले पांच भी खाने जा रहा था लेकिन चारी खाई है गिर गयाँ तो यह जो खाई है यह केवल शब्द भेत के कारण एक जान चलीगी क्योंकि खाई है पूरी खाई है सब्जी खाई है और वो क्या कहा रहा है खाई है यानि इतना बड़ा गड़ा है इसलिए भाशा फर पकड़ होनी दरूरी है भाशा को समझ ना और उसको सही रुप में प्रियोग में लाना आवश्क है हम उसको बहुत लूजली यूज़ करते हैं यह गलत है अब भारत जो अपनी भाशा के लिए विश्व इख्यात था जिसकी दो भाशाएं विश्व के यांत्रक बातावरण का अधार बन रही है वो भारत आज अपनी भाशा से दूर जा चुका है मैं यह नहीं कह रहा कि उसमें उर्दू अर्भी फार्सी यह मिक्स हो गई इसकी वजह से यह हो रहा नहीं जो हिंदी भी है बोल रहे हैं हम लोग उसके भी अर्थ पदल चुके और जिस तरीके से कॉपी चेक होती है नाइन तु ट्वेल बस समझ में आना चाहिए अब किसक कि क्या समझ में आगा कौंची काई समझ में आएगी यह पता ने कि यहां पर एहमकार का अर्थ है स्वेम को जान लेना स्वेम को समझ लेना श्री किशन और आगे चलते हैं लेकिन उससे पहले मैं एक बात आप से कहना चाहूंगा मन के बारे में जब बात चल रही थी मनेव मनुष्याणाम कारणाम बंध मोक्षयों मने क्या बोला दुभारा बोलता हूं मन एवम मनुष्याणाम कारणाम बंध मोक्षयों और ये इतनी गहरी बात है जैसका अर्थ पता चलेगा तो आनन्दा आ जाएगा और हमें ये चीज़ें आपको लग रहा कि ये इंप्रैक्टिकल बाते हैं नहीं जिन लोगों के लिए गीता का वास्तम में अर्थ हैं वो इन्हीं चीज़ों से बहुत उचाहियों तक पहु है इसलिए पांच को गीता का संदेश नहीं जा रहा है एक को जा रहा है यह मने पहले आपका एक्स्प्रेंग भी किया था क्योंकि वह उसको समझ सकता था तो मन ही बंधन है और मन ही मुक्ष का कारक है उस बंधन से मुक्ति का कारक भी बन है और मन ही बंधन है अब यह हम पर निर्भर करता है फ्रीडम अफ कर्म यह हमको इश्वर्श श्रम देते हैं तो आप कभी यह मस् समझना कि आप हर जगे बंधेवे हो आप कट पुतलिया हो ना कर्म की सुतंत्रता है अब कौन उसका कैसे अपयोग प्रियोग करता है वो इक अलग बात है तो मन ही बंधन है और मन ही बंधन से मुक्ति भी है इसे साधना बहुत जरूरी है और इसे साधने के लिए साधना करनी पड़ते हैं और साधना का प्रारंब होता है किस से ध्यान से यहीं लटक जाते है अब यहां पर यागवल के का उन्हें भगवान यागवल के कहते हैं उनकी विद्धता की वजह से उन्होंने एक बात कही थी मैं वो आपको बताना चाहता हूँ और उसे भी हमें बहुत सारी चीजें साफ होंगे यागवल के कहते हैं जीवात्मा परमात्मा संयोगो योगह जीवात्मा परमात्मा संयोगो योगह योग क्या है जीवात्मा और परमात्मा का संयोग रिशिपात अंजली भी यही कह रहे हैं लेकिन आज के दार में योग क्या है पहली बात तो योगा समझ नहीं आता है लोग कैसे हैं भारत की इस महान विधा के बड़े-बड़े मेले लगा रहे हैं मंच सजा रहे हैं और खड़े होकर नलजब की तरह करें योगा योगा कहां से हो योग आपको भी आदत पढ़ जाएगी क्योंकि गा बोलना असान होता है छोटे गा पे रुख जाना थोड़ा सा कठें होता है गा असान होता है तो योगा योग है अब अंग्रेजी में आप कहें ने योगा हो जाता है अंग्रेजी में डबले लिखता है क्या ज़रूत पढ़ी अभी भी अंग्रेज बनने की जब वो सप्रेम लूट शब्द को अपनी डिक्शनरी में शामिल कर रहे हैं सप्रेम कर रहे हैं क्रिडिक देते हुए कर रहे हैं लूट शब्द और भी बहुत सारे शब्द उन्होंने अपनी डिक्शनरी में शामिल किये हैं हम क्यों संकोच करते हैं फिर अपनी बात को कहने में अब वो लूट को लूटा कर दें तो क्या निकले गारत? लूट का लूटा कर सकते हो? अरे? जड़ क्यों हो गए? यह तो कहते हो नहीं? कबुतर जब ऐसे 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 करता है फरश पर तो क्या कहते हैं उसे? तो लूटा कर दोगे तो क्या निकलेगा? तो शब्द की कितनी महता है और यही जब हम श्लोक में गड़बड़ी करते हैं तो यही चीज हमारा वो स्पंदन प्रस्वटत होना ही नहीं देता है इसलिए उस मंत्र का हमको लाभ नहीं मिलता है अब कल को आप एंगा कर दो तो क्या ज़रूरत है मिलिट्स कहने की? कहो न अनाज अनाज में भी आ रहा है लास्ट में अनाजा कर दो इस थुड़ी होता है कल को किसी से कहोगे हम उनके आ जाते हैं कि नके पवना अपनी भाशा पर कहा है मिला और यही चीज जब हम उर्दू बोलते हैं तो गड़बन नहीं करते हैं उर्दू बोली खौई कहा हमने चाहें मलीदा बाहर आगे लेकर कहा हमने खौई हम विद प्राइड कहते हैं इस बात को तो फिर योगा क्यों रामा हू बोलो फिर उडिसा के स्टाइल में या बंगाल के स्टाइल में समझ में आता है मेरी भाशा है मतलब देश की भाशा है कुछ भी देश का होना चाहिए रामा बोलो कुछना बोलो अंग्रीजी स्टाइल में हिंदी यह नाम नहीं देती है बिज़त ही कराती है एक्च्वली हम जैसे लोग तो कुवस्ते बात में धीरे धीरे प्रवत्ति छूटेगी ऐसे अभी तो योगा ही बोलोंगे लेकि धीरे धीरे जब चेतना आएगी तब समझ में आएगा अब दूसरा हिस्सा श्रे कृष्ण जो ये चार बात कहते हैं अन्ताहकरन चातुष्ट है ये क्यों कहते हैं ज्यादा गंभीर हो रहा हूं क्या नहीं जड़ और चेतन ये दो चीज़ हैं जड़ मतलब जैसे भजन होता है और आपसे कहा ना जाए ताली बजाओ तो आप जड़ रहते हो ताली भी नहीं टकरा रही और बहुत सारे इतना भी कष्ट नहीं उठाते क्योंकि संकोच नहीं टूटा संकोच नहीं टूटेगा तो वही बुद्धी वही मन क्या कर रहा है बंधन में डाल रहा है हम बड़े लोग हैं भाई कैसे और वहीं छोटा सा एक बच्चा होता है उसका मन बंधन तोड़ देता है वो नाचने लगता है तो वो जड़ की स्थिति है और दूसरी जेतना पर रात डेड़क पावने दो घंटे विवेचना हुई तो बहुत जादा उसकी विवेचना की जुरूत नहीं है लेकिन ये दो चीज़े जड़ और चेतन अब देखिए ये उंगली क्या है कल बदायत हमने ये उंगली क्या है इनी दो कंटेक्स्ट की बात करें जड़ है इसकी चेतना कहा है अगर चेतना शूनने है तो ये उंगली सड़ जाएगी इसी को कहते है मृत्यूत यानि मनुष्य तब तक जीवित है जब तक चेतना है और मनुष्य उतना ही बड़ा है जितनी चेतना शक्ती बड़ी है इसलिए बुद्धी खोलने को कहता है धर्म बुद्धी खोलने को कहता है अध्यात्मा बुद्धी बंद करने को नहीं कहता है श्री कृष्ण कर क्या रहे है युद्धक्षेत्र में खड़े होकर बुद्धी खोल रहे है श्री अर्चुन की तो जब हमारा भगवान हमारी बुद्धिया खोल रहे है हम कौन होते हैं यह कहने वाले अरे कल यूग है भजा नगाओ भगवान मिल जाएंगे ना मिलते किसी हद में ना मिलते भगवान को इस यूग से कोई फरक नहीं पड़ता और भगवान है कोई political leader नहीं है जिने vote चाहिए लोगों के भीड चाहिए वो तो एक भगवत के कंदे पे लतके चल देते हैं वो शर्त है वो भगवत हो वो एक भगवत को अपने हां बुलाकर उसके चावल खाकर उसको महल दे देते हैं भगवान की सोच अलग किसम के उसे भीड नहीं चाहिए राजनेता को भीड चाहिए धर्म की सिक्षा देने वाले को भीड चाहिए स्कूल के टीचर को और स्कूल को भीड चाहिए भगवान को नहीं चाहिए उसे भगत चाहिए और उसके पैरामीटर कभी नहीं बदले सत्यूग में भी वैशे ही थे कल्यूग में भी वैशे ही है यह कहना कि वह बदल जाएंगे अब मैं कुछ भी करूंगा तो वह आई जाएंगे मन एक बार कह दिया हरुमान जी अब मज नहीं तो जिस तरीके से स्कूल मनेजमेंट है जिस बच्चे से फीस लेता उसको डंड नहीं देता भगवान जी भी यह करने लगेगी कोई जस्टिस होगा भगवान नहीं करेगा कभी यह से तो चेतना शक्ति जितनी बढ़ती चली जाएगी शरीर उतना शशक्त होता जाएगा लेकिन चेतना शक्ति जब बहुत बढ़ जाएगी अब शरीर उसे कंट्रोल नहीं कर पाएगा तो छोड़ना दोनों ही परिस्थितियों में है चेतना शक्ति शुन्य हो जाएगी तब भी शरीर मृत है और चेतना शक्ति जब बहुत बढ़ जाएगी तो भी उसे शरीर कंटेन नहीं कर सकता छोड़ देगा लेकिन एक जबरदस्ति की मृत्यु है और एक इच्छानुसार मृत्यु बहुत फर्ख है अफ्तारी लोगों को इच्छानुसार मृत्यु प्राप्त होते है उनकी चेतना शक्ति इतिनी बढ़ जाती है और यही मेरा निवेदन भी है यहाँ जो भी लोग आश्रम से जड़ते हैं जेतना शक्ति बढ़ाओ और उसके लिए बहुत जरूरी है कि अपनी रहा पकड़े रहो पहाँ के नीचे के पत्थरों को गिनते चलोगे तो कभी आगे नहीं बढ़ोगे अपनी रहा चलो अब पत्थर आएगा आएगा तो जब आएगा तो महसूस होई जाएगा चलते रहो चोटी चीज में नहीं उन्चोग नंभी रेस के घोड़े तो यह चीज श्री कृष्ण समझा रहे हैं अब इसको और एक्स्पें करते हैं बगवाल मैं सोचा था दिहाई सोलाज पून करूंगा लेकिन मुझे बड़ा अनंद आ रहा है आपका पता नहीं आप फौज में मैं मौज में अब भगवन क्या कहते हैं शुलुक दो में नहीं एक ही वाए शुलुक दो में भगवन कहते हैं मन वाडि और शरीर से हम भगवन को ऊतना दिमाग नहीं इसलिए हम एंप्रैक्टिकल बात करते हैं श्रीकृष्ण कितने प्रेक्टिकल बात कर रहे हैं। मन वाडी और शरीड से किसी पिरकार भी किसी को कष्ट ना देना। लेकिन धर्म की स्थापना जुरू करना। उसके आगे क्या कह रहे हैं। याथार्थ और प्रिय भाश्वन। जिसे हम सामाने तक कहते हैं सत्यम बदम प्रियम बदम। सत्य तो बोल नहीं बोलना है, प्रियता के साथ बोलना है। चुबता हुआ सत्य नहीं बोलना है। महराज आप एक टांग से चल नहीं पाते हैं। यथार्त बताते हुए, सत्त भी बोले, प्रिये भी रहे। हमने उसका मजाक नहीं उड़ाया। लेकिन हमने उसे सत्त भी बताये, यथार्त भी बताये। तो यह श्री कृष्छन कहते हैं, आगे कहते हैं, अपना अपकार करने वाले पर भी क्रोधित ना होना। कठे नवस्ता है, लेकिन भक्त दीरे दीरे प्राप्त कर रहेता है जीवन में कभी न कभी। उसके बाद कर्मों में करतापन के अभीमान का त्याग। अभीमान का त्याग। एहमकार नहीं करें। आगे अन्ताहकरन की उपरती यानि चित की चंचलता। अभी यह अभी वो अभी वो अभी वो अभी वो ऐसे इसे करना। यानि चित की चंचलता का अभाव उत्पन करना। यानि श्री कृष्ण ने क्या कहा। पीछे के अध्यायों के अनुसार क्या शब्द दिया इसे। चंचलता के अभाव को श्री कृष्ण क्या कहते हैं। इस्थित परग्य। देखो विद्यार्तियों। हम सब खृष्ण के विद्यार्ति है। जो श्री कृष्ण क्लास में पढ़ा रहे हैं। उनकी क्लास रत पर लग रही है। अब हमारा यह कर्तव बनता है कि इसका रिवेजिन भी करें। तो मैं जो थोड़ा वो समझ पाता हूं। वो वीडियो में अंकित है। दुबारा तिबारा सुनी अनिता याद नहीं होगा। क्योंकि हम अब इस संसकार के लोग नहीं रहे गए। हम हमारे जीवन में दूसरी और हमें रमना पढ़ रहा है। ना चाहो तब भी रमना पढ़ रहा है। मैं आपको घलत नहीं कह रहा। मजबूरी भी है। इसलिए आपको ज्यादा रिविजन चाहिए। ज्यादा सोच विचार चाहिए। एक युग था पचास सौ साल पहले भक्त को केवल भक्ती करनी है। विक्षाम देई कह दिया घर के आगे किसी तो उसको रोटी मिल गई। और कभी-कभी तो विक्षाम देवी नहीं कहते थे। जैशिव शंकर समझ गई। रादे रादे समझ गई। साधू आये हैं समझ गई। अब नहीं हैं वह बाता बना। तो इसलिए हमें बार-बार रविजन करना पड़ेगा। इन शब्दों को भावों को इन गुड़ों को समझने के लिए बार-बार रविजन करना पड़ेगा। आगे क्या कहते हैं। किसी की भी निंदा दी ना करना। हो कुछ लोग जीवित ही नहीं रहेंगे पर दोई कार्मों के लिए जीवित है खाने के लिए नहीं तीन खाने के लिए परिवार बढ़ाने के लिए और निंदा करने के लिए अगर निंदा को मिर्ट का आधार बना दिया जाए तो भारत में पुना 33 करोड़ों लोग आ जाएंगे जो 47 में थे बहुत कठेन हैं बिना निंदा किये रहना बहुत कठेन है ऐसी मरोडे उठे थी हैं पीट में बहुत कठेन हैं मैं सच बता हु बिना भोजन के रहना बहुतर है बिना निंदा के रहना बाउत रहना इनी है निंदा को ढून लेंगे आप निंदकों को ढून लेंगे और फिर क्या लेकिन क्या फिर भक्ति मिलेगी फिर क्रुशन की करुणा मिलेगी फिर क्रुशन की कृपा मिलेगी नहीं बहुत मुश्किल है बिना नहीं और निंदा का आधार नहीं होता विसलेशन का आधार होता है इसलिए आधारहीन बात करने में बहुत आनन्द आता है दो आधारहीन आत्माओं को इसलिए श्रु तो बहुत कठें काम बड़ा सोचना समझना पड़ता है श्री कृष्ण आगे कहते हैं सब भूत प्राडियों में हे तू रहित दया यानि आपको दया करनी है हे तू रहित उसके अगेंस्ट लेना कुछ नहीं बस करनी है करनी उससे क्या मिलेगा नहीं मिलेगा ये कोई सोच नहीं बस करनी है इंद्रियों का विश्यों के साथ संयोग होने पर भी आसकती ना होना अर्जन तु मासक्त हो जाते हो मैंने ही रहता ग्रस तो शिरी कुषण भी है संतान तो शिरी कुषण की भी है आसकत नहीं और समय आने पर वो दिखा देते हैं अपने पुत्रों को भी डंड देकर कि मेरा काम द्याय करना है आसकत होना नहीं है और श्री कृष्ण के सामने ही उनके पुत्र मृत्य को प्राप्त करते हैं क्योंकि वो बिगड़ गई थे आगे कहते हैं कृष्ण कोमलता लोक और शास्त्र से वृद्ध आशरण में लज्जा और विर्थ चेश्टाओं का भाव लोक अचार जिसे कहते हैं या शास्त्र वृद्ध कारे उन नहीं करना है चौथा श्लोक इसको द्यान से सुनिये जरा दंब घमंड जिसकी बात मैं भी कर रहा था और अभिमान तथा क्रोध कठोड़ता और अग्यान नता भी ये सब असुरी संपदा को लेकर रुद्पन हुए पुरुश के लक्षणा हैं यदि ये चीजे हैं हमारे अंदर तो हमें किसी एक्स्टरनल एडवाईजर के आवशकता ही नहीं है यदि ये हमारे अंदर चीजे हैं तो आप अपने आप ही अपने पैरामीटर्स को चेक कर लीजी आप असुरी है ये देवी है शुलोक तीन में वो देवी संपदा की बात करते हैं और जिसमें वो नहीं है और ये है दंभाचारण आदी दुरुगुण है वह असुरी संपदा युद्द हैं और कृशन जी एक चीज और कितनी अराम से कहते हैं कि जो असुर है उनकी चिंता ही मत कर मरने दे अपनी चिंता कर क्योंकि तो देवी संपदाओं से ही अपता है मुझे नहीं पता आप मेंसे कितने लोग अध्यादपत पर प्रखरता से आगे बढ़ना चाहेंगे आगे मैं नहीं जानता लेकिन जब आप आगे बढ़ेंगे तो इसे अनुभाव करेंगे वो निश्ठुरता नहीं है जो असुरी संपदा से युक्त लोग है वो उनका ख्याल नहीं रखेंगे नहीं तो धर्म के स्थावना नहीं हो सकती वो निश्ठुरता नहीं है वो न्याय है तो आपको ये चीज धीरे धीरे तब समझ में आने लगेगी तब आप आसक्त इसे दूर जापाएंगे हाँ ये जरूर है कि कुछ समय संसार में मिस्फिट हो जाएंगे फिर संसार आपको सिखा देगा संसार में फिट होना तो दोनों जगे थोड़ा थोड़ा बैलेंस बन जाएगा लेकिन जब आप उस मार्ग पर चलेंगे अनुभवत भी होगा अन्यत नहीं होगा सोचने से नहीं होगा श्रीकृष्ण आगे कहते हैं मैं श्रोक दस पे सिधा आ रहा हूं उसी बात को आगे बढ़ाते में ब्रस्ट आचरोनों को धारण करके अज्यानी लोग ऐसे ही विचरते हैं और और जो लोग दंभ मान आदी मद से चूर होकर कुछ कामनाओं के पीछे भागते हैं श्रीकृष्ण डिकलियर कर रहे हैं उनकी वो कामनाएं कभी पूरी होती ही नहीं इसलिए सीधे रस्ते चलो ना होगी तो ठीक नहीं होगी तो ठीक यह मेरे हाथ के आपके हाथ की किसी के हाथ की बात तो है नहीं हमारे हाथ में तो कर्म करना है कर ले तो पल देना श्रीकृष्ण के हाथ में हो जाने तो वो कह रहे हैं कि कामनाओं के पीछे आप भाग भी रहें लेकिन आपका जो आचरण है वो उप्युक्त नहीं है तो कामनाओं की पूर्ती तो होनी से रही भटा कोहर है जीवन और छूट गया अब इसी चीज़ को वो शुलोक 15-16 में कितने सुंदर्त और सहजिता के साथ समझा देते हैं देखें कि श्रकृष्ण का गुण that's why I call him a public teacher, one of the best public teachers the world might have witnessed वो क्या कहते हैं मैं बड़ा धनी मैं बड़े कुटंब वाला मेरे समान दूसरा कोन है मैं यग करूंगा मैं दान दूंगा मैं अमोद-प्रमोद करूंगा इस प्रकार अज्ञान से मोहित रहने वाला तता अनेक प्रकार से भ्रहमित चित वाले मोहरूप जाल से समावरत और विशेभोगों में अत्यंत आसकत असुर लोग महान अपवित्र नरक में जागिरते हैं I am not the dwer मैंने जीवन में कुछ नहीं किया मैं कुछ कर भी नहीं सकता मैं क्या करता हूँ? अन्ता करता हूँ मैंसे मतलब not pavna मैंसे मतलब सब लोग I am not the dwer मैं अंता करण की उन चारो अवस्थाओं से अंता करण चातुष्ट की उस चारो अवस्थाओं से गुजरता हूँ मन कलपना कर रहा है बुद्धी निर्मान कर रही है चित्त संसकार उत्पन कर रहा है और मुझे स्वें का भाने हमकार दे रहा है तो हम उस अवस्थाओं से गुजर रहे हैं हम कुछ भी अलग नहीं कर रहे हैं हम गुजर रहे हैं ये भी हम नहीं कर रहे हैं हम गुजर नहीं भी सकते हैं कोशिश कर रहे हम सिर्फ कोशिश कर रहे हैं इसलिए कभी भूल के मत कहना मने ये किया, ऐसे व्यक्त का नाश तैहे, ऐसे व्यक्त का अभिमान तैहे, ऐसे व्यक्त का हास से उड़ना तैहे, अगर कोई साधु बंध लगा देना आपको, आप धर्ती से उठे नहीं सकते, शरीर इतना भारी महसूस करोगे, इतना छोटा सा काम नहीं कर सकते, अब मान लोग, आप यहां हैं, खाने की कोई चीज नहीं है, आप खाना उत्पन्न नहीं कर सकते, यह भी कुशन नहीं करेंगे, तो जब हम इतने छोटे से काम नहीं कर सकते, मंदिरों में कुड़ा साफ नहीं कर सकता भगवान का भगत कुड़ा फैला सकता है नहीं तो मंदिरों में आश्रम में कुड़ा साफ करने वाले रखनों लोगों पर क्या खर्च करना चाहिए था कोई भी आई जाड़ो लगा उम तो उसी प्रसिक्षन से आएं जाओ जाड़ो अपना भगवान का महल है न अपने आप सजाओ अनन्द आएगा शीखेंगे उसी और तब हम उस असुरी शक्तियों से बचे जाएंगे तब हमें समझ में आएगा I am nothing I am not the doer माने कुछ नहीं किया क्योंकि मैं कुछ करी नहीं सकता है कोई करवार रहा है और ये भाव जितना प्रबल होता जाएगा अंदर से आप उतने गदगद होते चले जाएंगे यही है यथार्द उसके बाद कृशन कहते हैं अज देखे कितनी गंबीर चोट कर रहे हैं अपने आपको ही श्रेष्ट माने वाले घमंडी पुरुष धन और मान के मद से युक्त होकर केवल नाम मातर के यज्यों द्वारा पाखंड से शास्त्रु विधी रहित यजन करते हैं यादी सब यग्य नहीं होता है हवन और यग्य में क्यांतर है यग्य कोई अनुष्ठान की तरह होता है और हवन डेली बेसिस पर होता है ठीक तो जब हम कोई सद्धि के लिए प्रयास करते हैं सद्धि का मतलब यही नहीं है कि हम किसी का भविश्य बताने लगें बहुत तरीके की सद्धि हैं दुनिया यांतर की सद्धिया भी सद्धिया ही है ना तो जब हम उस किसी अनुष्ठान को करते हैं वह यग्य है यग्य में श्रे परिभाशित कर दो मनुष्य के अंदर पांच प्रमुक्वायू है उनका आपस में आहुती करना श्रे कृष्य के लिए यग्य कीजिए कष्ट सहीए तब यग्या नहीं है श्रे कृष्य आडंबरों से दूर रखते हैं सबको और हम वही बज़ाते जाके उसमें श्रे कृष्य कोई बज़ा देते हैं भग्त तो भग्त भग्वान पर बारी बढ़ता कभी कभी लेकिन कृष्य बचाएंगे आपका अडंबरों तो वो क्या कह रहे हैं कि कोई अनुष्ठान के पृती जो आप कार्य कर रहे हैं वह यग्य है और जो समाने प्रक्रिया में आप हाविष्य के साथ जो अपना देवताओं के पृती कर्म पुण कर रहे हैं हाविष्य क्या है समेधा सामगरी क्या होता है पेड़ों को रस मिलता है वातावरंड शुद होता है manusha के लंग्ज खुलते हैं क्योंकि वैसा बच्वदिया है अब आजकल लिए आती है मार्केट में विक अलग बाद लेकिन मूलता हुआ अशुदिया है हम लोग कूट पीज के क्या क्या कर करके सब लोग बनाते हैं वह उशदिया है नाक खुल जाएगी लंग्स खुल जाएंगे आपके अब लंग्स खुलेंगे तभी सक्रियत आएगी और एकागरचित तो होंगे अगर नाक बंद है तो ज्ञान द्वार भी बंद है मननाक में लगा रहेगा जप में नहीं जाएगा तो ऐसे लोग क्या है असुरी योनी के लोग है और ये मुझगो प्राप तो नहीं करते हैं आगे श्रे कृष्ण कहते हैं जो दूसरों के कल्यान का आचुरण करता है महाशिवरात्री पर मनेक बात कही थी याद है कल राद भी कही थी श्रुमेन श्रुु श्रुख हुए बिना श्रुख की पूजा नहीं हो सकती हम कहेंगे कि हम कैसे श्रुख हो सकते हैं हो सकते हैं श्रुख का अर्थ क्या है कल्यान तो अगर मेरे मन में किसी की कल्यान की भावना है ही नहीं मैं मुझे तक सीमित हूँ तो मैं शुव कारे करी ही नहीं सकता मैं शुव हो ही नहीं सकता और जो शुव नहीं हो सकता वो शुव का भजन पूजन बासना करी ही नहीं सकता इसलिए देखे अध्यात्मकार्थ है परिवर्तन क्या आ रहा आपके मन में विचार में कर्म में परिवर्तन क्या आ रहा है यह महत्पुन अगर परिवर्तन नहीं आ रहा है तो सब दोंगे और अगर आप परिवर्तन का प्रेतन कर रहे हैं तो भक्ती है और परिवर्तन आ रहा है तो कृपा है और नहीं आ रहा है तो कुछ नहीं सब बेकार तो परिवर्तन ये नहीं है कि आज सो रुपे हैं कि दो सो कर दे भगवन आज ये वाली गाड़ी है कि दे वाली कर दे भगवन और मेरी ना करे तो ये एंशूर कर कि पडोसी कि ना हो जाए ये वाला परिवर्तन नहीं मान परिवर्तन ये मनुष्य के भीतर का महतत वो परिवर्तन जागरत करता है तो क्या उत्पन हो रहा है? अभी हमने अन्ता करो चात उष्ट में बात करी तो क्या उत्पन हो रहा है, बोलो, बोलो, अरे, संस्कार उत्पन हो रहा है, यह संस्कार कौन सी अवस्था है, चित की, तो अब चित बदल रहा है न, भगवान के पास बैठ कर, भगवान के भजन गा कर, भगवान की कथाएं पढ़कर, सुनकर, सत्संग करकर, भी अगर चत्त में परिवर्तन नहीं है, तो यह भगती नहीं धोंग है, या उधनी थोड़ी देर के लिए है, जैसे सम्शान में बैठ के सभी ओगड हो जाते हैं, सभी को मिर्त्युका ग्यान हो जाता है, कितिनी देर है, जब तक घर नहीं पहुचते हैं, और कहीं के तो फोन बीच में ही शुरू हो जाते हैं, उत्ते में बिठा लेना सोदा, किता हम, यह कह रहे हैं श्री कृष्ण, श्री कृष्ण ने कल्यान शब्द का प्रियोग किया, कि जो उस कल्यान भावना से बेरी भक्ती करता है, इसे भी करने को तयार नहीं है, क्या करना चाहता है वो भक्ती के नाम पर, उसे खुद नहीं पता, और नहीं पता, अग्यानता, ख्रमा का वहाना नहीं है, भगवान के निगाम, आप नहीं जानते हैं, यह आपको अग्यानता है, मने आपको कैपिलिटीज दी हैं, भगवा दिया था आपने जानना नहीं चाहा तो भुगतो उसके बाद अंतिम बाद 24 सुष लोग की जो श्री कृष्ण कहते है इस से तेरे लिए इस कर्तव्वे और अकर्तव्वे की विवस्था में ही शास्त्र ही प्रमाण है ऐसा जानकर तू शास्त्र विद्धी से नियत कर्म ही करने योग्य है हम बहुत सारी पूजाएं ऐसी करते हैं जो शास्त्र सम्मत नहीं है लेकिन हमें पता नहीं हम कहीं चले जाते हैं बहुत सारे कारें ऐसे कर देते हैं तो हुग क्या कहते हैं शास्त्र सम्मत बात करो और जब आप पढ़ोगे न शास्त्र को थोड़ा थोड़ा भी जैसे अब आज हमने यगवाल कर जी को पड़ा यगवाल के जी कितना जीवात्मा परवात्मा का से योग योग है कितनी खुबसूरत बाद है एक संटेट इस पातंजल क्या कहते हैं योगश्य चित वृत्य निरोधा चित की वृत्यों का निरोधा कर दीजिए योग है अब हाथ पीछे नहीं जा रहा कोई बात नहीं दिल भगवान तक जा रहा है योग है क्योंकि हाथ पीछे जाना तो योग है ही वे आयाम है नहीं जा रहा है नहीं जा रहा है क्या करें फ्रीज हो गया डॉक्टर साब करेंगे लेकिन डॉक्टर साब आपके लिए योग धूर्ट करेंगे वो तो आप अपने ध्यान से करोगे बुद्धी का विस्तार यह है जुन तक पहुंच रही है उसको में नच्छल में कह रहा हूँ कार्म उचित कर्म समयो उचित कर्म शास्त्र संगत कर्म कल्याण से भाव से कर्म रेपीट करो कर्म समयो उचित कर्म यह देविय शक्तियों के गुण और जो इस मार्ग पर चलता है उसे मैं प्राप्त होता हूँ असुरी शक्तियों को नरक प्राप्त होता है देविय संपदा को ये देव ये संपदाएं हैं सारी, देव ये संपदा को मैं प्राप्त होता हूँ, ऐसा शिरिकुषन सोलमे अध्याय में कहते हैं, तो आज हमने कई शब्दों के अर्थों को समझा, दंभ क्या है उसको समझा, गर्व क्या है उसको समझा, विवेक क्या है, न्याय क्या है, एह और श्री कुछन किस तरीके से कह रहे हैं कि जीव आत्मा को क्या करना है परमात्मा की तरफ भागी चली जाए भागी चली जाए अपने आप योग हो जाए किस से परमात्मा से तो हमारे लिए पत भी खोल रहे हैं श्री कृष्ण कभी प्रैक्टिकल बात नहीं करें वो आपको सिद्धान्त समझाते हैं सिद्धान्त के दोनों पक्ष रखते हैं और उसके बाद जो सकारात्मक पक्षणों से प्राप्त कैसे किया जाए यह टेक्नीक सिखाते हैं यह है कृष्ण इसलिए वो जगत गुरू है गुले योगे इश्वाश्वरी कृष्ण भगवान की चैने द्यान का समय तो नहीं हुआ कि साथ मिनट हमारे पास है एकाथ कोई प्रशन अगर हो मन में तो आप कर सकते हैं तो ट्रेफिक पूलिस कैसे बने है राम राम गुरुजी गुरुजी सोल में अध्या में हमने तीन चार सब्द एक जैसे आ रहे हैं तो क्या सब का मतलब एक है आसुरी संपदा, आसुरी प्रकृति, आसुरी योणी और आसुरी स्वभाव क्या सब का मतलब एक है गुरुजी आसुरी संपदा, आसुरी सक्ति, आसुरी योणी, आसुरी स्वभाव क्या सभी एक ही है, आसुरी से लिंग्ड है जब हम स्वभाव से असुर हो जाते हैं तो हम क्या कामाते हैं, आसुरी संपदा प्रड़क्ट कैसे, क्योंकि हमारे अंदर वही नेगिटिव पावर डिवेलप हो जाती है, असुरी शक्ति तो असुर की इक्षा करता है, अपनी इक्षा की पूर्टी में वो भी शक्ति लगाता है, वो लेकिन अकहरातमक शक्ति है, और उसका परणाम जो सामने आता है वो असुरी संपदा कहलाती है, यानि उसका प्रुड़क्या है, बुरे का बुरा परणाम, वो असुरी संपदा ह और वहीं जो देविये विक्ति है वह देविये शक्ति की तरफ बढ़ता है उस शक्ति का पालन करता है तो उसको क्या मिलती है देविये संपदा मिलती है देविये संपदा की परणिती क्या इसकिस में होती है तो यह शब्द थोड़े थोड़े अलग है लेकिन यह सब एक आपने बताया है कि विष्णु एक पढ है तो तो जिस विष्णु के बारे में हम पढ़ते हैं उस काल के तो लक्षमी क्या उसकी पत्नी है या फिर लक्षमी भी एक पढ है उनकी श्री हरी मिलकर ये बनाए हमारे हाँ पुरुष और प्रक्रति ये मिलकर ही श्रश्टि का खारक बनते हैं तो हर विष्णु के साथ श्री लक्षमी अवश्य होगी श्री अवश्य होगी तो अगर विष्णु पुरुष है तो वह इस त्री शक्ति है वह वह पद है अगर विष्णु जी एक पद है तो वह उस पद पर इस थापत इस तरी है ठीक है ना इस तरह से उनका भी पद है उनका भी पद है उनका भी पद है शरी पद है हुआ है हां राम राम गुरुजी स्लोक चार में कठोड़ता शब्द आया है गुरुजी चार में समझे मों कोअ मम के साथ जूड़कर यह कठोड़ता किसी पी रूप में अधि чис्ठोड़ता के रूप मैं समझी कैस कोमलता नहीं है कठोड़ता मनुशुत्त वह है कठोड़ता असूर है जैसे कठोड़नुशा शाशन की बात हम करते हैं तो व गलत कफोर साशन की जब हम 박ाथ कर विशय। नहीं से काथोर शब्रेति kind है तो कफोर साशन की बात हमें नहीं करने चाहिए ने करो ह multifden जैसे इंगरेजी में कई स्टिक्ट yer to strict । कफोरा तक Bardos ड्रकी अग स्टिफ होना यानि लचक का अभाव कठोरता यहां सभाव के रूप में मने नयाय करना ही नहीं है नयाय करना होगा तो flexibility चाहिए लचक चाहिए सुनूंगा न दोनों पक्ष को और कठोर होंगा तो जो मेरा मन तो इसलिए यह असुरी संपदा है असुर कठोर होगा फिर भी गुरुजी कठोर शब्द समझ में जो अब तक सोचते आएं कठोरता को यही problem है दरसल भाशा ने बहुत सुरूब बदले हैं उसलिए लगभग लगभग दस हजार वर्षों में और उसमें हिंदी तो बहुत बाद में आई है तमिल संस्कृत संस्कृत के भी दो भाग ब्रह्मी खरोष्थी यह लिप्या तो बहुत सारे वरक्तों से पार आई है भाशा तो एक होती है colloquial language अपने अनुसार शब्द डाल देते हैं तियां पांचा हो गया अब तियां क्या है पांचा क्या है लेकिन इसका अर्थ इस्पस्ट है जिसका हुआ है और जो बता रहा है दोनों का अर्थ इस्पस्ट है इधर के थड़ी दूर देड़ सो किलो मीटर आगे जाके बज़ण मच गई अग जिसकी मची और जिसने एक्स्प्लें की दोनों को किलियर है ऐसे बहुत सारी शब्द होते हैं जो आम भाशा में आ जाते हैं यद्द भी उसकी कुना कोई परिभाशा होती है रामायण के उपर जो प्रशन उठा दिये दो लोगों ने मुर्खों ने उन्होंने तो उसे हिंदी समझा ना रामायण को हिंदी है नहीं अवदी है अवदी में ताड़ना शब्दा लग है अब राजनीतिक मुर्ख का क्या कहें वह कोई विद्वान तो है नहीं उसने तो जंडा बुलंद करना था लेकिर घलत तरीके से कर गया तो दोनों दल दल में अंदर महामला शान तो गुरु जी स्ट्रिक्ट डिसिप्लीन को अगर हिंदी में कहें तो क्या कहेंगे नियम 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 है अब आप कहें नियम तो कठोर है तो यहां पर आप कठोर शब्द का जो प्रियोग कर रहे हैं यह एडजेक्टिव के रूप में कर रहे है मैं नियम से चलता हूँ इसका मतलब यह है मैं नुसाशन से चलता हूँ मैं कठोरता से चलता हूँ आउशागी नहीं है कहना शब्द न्याय है ठीक है निस ट्रिक्ट मतलब वो नियम से नियम के लिए आ रहा है कथोर के लिए नहीं आ रहा है कहां छुप गया रहे कथोर वो कड़ा शब्द ये भी है कड़ा ये भी तो है कड़ा प्रशाद भी होता है कड़ा कड़ा को कड़ा भी बोल देते हैं तो ये आम भाशा का शब्द है बोलने चालने वाली भाशा का शब्द है बोल सकते हैं वो तो कोई भी बोल सकते हैं अनुसाशन अपने आप में नियम अपने आप में ही हाँ, structured है कि ये structure है उसमें लचक नहीं है उसमें नियाय है लेकिन उसमें नियम है तो से हम कहे देते हैं कठोर कि कठोर का या अर्थ भीता है कठोर दिल वाला है दिल कभी कठोर हो सकता है पंपिंग कैसे करें अभी है जैसाद मिठा दो ले सकते हैं दो के बाद नहीं गुरुजी हमने रात में भी पढ़ा था और अभी आपने जब एक्जेम्पल दिया था कि ब्रेन जो अंगूठे को चला रहा है अगर यह निर्जीव हो जायेगा अगर ब्रेन इसको गाइड नहीं करेगा लेकिन कुछ एक स्तितियां ऐसी हो जाती है जब ब्रेन तो करना चाह रहा है लेकिन शरीर नहीं चल पा रहा है जैसे पैरलाइसीज में जाता इस हो उद्म रही है लेकिन शरीर में जान नहीं बची है उस तिथी को हम क्या कहेंगे यह बोलना चाह रहा है, कुछ करना चाह रहा है लेकिन ब्रेन अक्टिवली चल रहा है लेकिन शरीर में अब वो चीज नहीं है लेकिन निर्जीव नहीं है निर्जीव नहीं है लेकिन निर्जीव नहीं हुआ क्योंकि बाकी हिस्सा चल रहा है और उस हिस्से में भी जैसे जैसे ब्लड फ्लो आएगा वह हिस्सा भी सजीव हो आएगा कम हो ज्यादा हो ये एक अलग बात इधर से कोई हाथ उताता है हम अध्यात्मिक जनता और नौन अध्यात्मिक वर्ल्ड में तुए इफरेंस्स नोटेस करते हैं जैसे अध्यात्मिक लोग कहते हैं कि आलकोहल, स्चूंट आप कंसिडर किया जाता है ह। जब हम यह नोटेस करते हैं अध्यात्मिक वर्ल्ड में थड़ेंस्ट आध्यात्मिक वर्ल्ड में थोड़ेंस्ट Candra तो हम्में जब पूछा जाता है कि वाइस इस सो, हम कहते है कि it is forbidden religion, पर वो पूछते है वाइ, why is it forbidden, तो इसका क्या उतर है? It budgets negativity, इसले एचर कोच स ? Anything which begets negativity is forbidden, because spirituality tells us how to be positive person. दे विर कुछ आपदास्च नही जब एपदान। How to inherit the Godly products. or the godly or the divine divine word is little better easily understandable so divinity so spirituality budgets divinity and if somebody is not spiritual he will not embrace divinity later on he may come to know that I was thoroughly negative and that was why I couldn't lead my life with peace whatever I had, I had enough but then too I was not peaceful person, I was not a happy person so he may realize it later on and then he will become spiritual so spirituality right from the beginning says be positive be divine be godlike to uska uttar yeh dena hai humme yeh nahi kehna hai ki this is forbidden why it is forbidden that too is written because it impacts on our brain on our thought process on our indriya on our conscious level that was that is why it is forbidden so anything which disturbs heart mind and soul is forbidden he is two two that is come on come on let's go four minutes come on let's go let's go I will be Ram Ram Guruji आपने एहंकार के बारे में बताया है, हमका ग्यान एहंकार के बारे में आपने जब बताया था कि मुझे मेरे बारे में ग्यान है किन्तु ग्यान की प्रक्रिया तो अनवरत जारी रहती है मान लीजिए अगर मैं एक ऐसी स्थिती में उम्र के बाद 60-70 साल, 80 साल के बाद भी, ऐसी स्थिति कब उत्पन्न होती है, जहां हमें ये लगता है कि हाँ, ईश्वर की प्राप्ती हो गई है, ताकि हम संतुष्ट हो सकें, श्वयम कृष्ण भी जब अर्जुन को संतुष्ट कर पाए, तब गांडी उठाया उन्होंने, तो ऐसी स्थिति कैसे पता चलती है हम लोगों को, कोई कुछ लोग बहुत एक कम उमर में, अब अधारन के लिए आप ही को अगर मैं देखूं, तो आपको मुझे लगता है, 15 साल से मैं टीवी के माध्यम से मेरा पुरा परिवार जुड़ा हो तो बहुत पहले से, बच्चा अधा था चाहिद तब हैं, बच्ची आद भी निही कब मैंने पहली बार आपको देखा अदर, तो तो आप जिस उमर पे हैं आज, उसी उमर के अन्ये लोगों के तुल्ना में आपको अधियात्म का घ्ञान है, ऐसा मेरा मानना है, तो ये चीज कुछ को कम आईू में तो ऐसा होता क्यों है और ये इस्थिती का पता कैसे चलता है बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो फुर्स्ट पार्ट है जो बहुत महत्मूर है मुझ को कैसे पता चले मैं ध्यात्मिक हो गया अगर आप लोगों को ध्यान हो गुंडिचा मंदर उसके सामने जब शिवर चल रहा था जगनादपुरी में तो महने इसका एक उतर दिया था उस पर लंबी व्याख्या चली थी कई घंटों की चली थी चैसाद घंटे चली थी शायदे लेकिन उसका क्रक्स क्या था किसी को याद है वही वहिया का उतर है एक शब्द था दर्शन जिस दिन मैं अध्यात्मिक हो जाऊंगा उस दिन मुझे दर्शन हो जाएंगे यह जिस दिन मुझे, और यह एंग दर्षन कैसे हैं? मन के दर्षन नहीं, बुध्धी के दर्षन, कल्पνाओं से परे जाकर, साक्षात जयसे खेते थे हैं, तो जिस दिन दर्षन हो जाते हैं, उस दिन स्वम के बारे में घ् caval होता है, और जब तक नहीं होते हैं, साधू लगता है सुर्दाज जी जब उन से कहा गया कुछिन से कहो कि आखे लोटा दे तो उनने का है जिस कारे के लिए आखे थी वो कारे तो पूरा हो गया अब लोटे तो ना लोटे तो कितनी गहरी बात है कि दर्शन के लिए तो था सब वो हो गया अब उन्हें उनके बारे में पता लगया वो कौन है यह दर्शन है तो दर्शन अध्यात्म की जीवन की पराकाश्टता है लेकिन यह मानसिक नहीं बहुत दिखोना चाहिए कल्पनाती कल्पना से परे जाकर एक च दूसरी चीज जो आपने पूछी जो और भी महत्वपूर है वो यह है कि कब तक तर्शन होने तक बहुत सारे लोग होते हैं जो अलग-अलग अवस्थाओं में अलग-अलग कारे करते हैं गुष्वामी जी को देखिए बहतर में वर्ष में प्रारंब करते हैं महर्शी द्यानन्द को देखिए लेकिन जब करते हैं तो करते हैं और वह वो प्राप्त करते हैं और दुनिया को बताते हैं किवल अपने तक नहीं रखते हैं अगर हम प्रहलाद की बात करें हां स्वामी जी की बात करें और भी बहुत सारे लोग हैं उनकी अधी बात करें उनके साथ ये प्रक्रिया बहुत जल्दी होगी बहुत सारे लोग सतंतरता और परतंतरता को बहुत जल्दी समझ गए गांधी जी को ट्रेन से गिरना पड़ा तो ये समय है हमारी चेतना कब चागरत हो जाती है पता नहीं चलता यह भी इश्वरिय क्रीडा है एक तरीके से तो हम सतत हम एक विचार पे फोकस करके जब हम continuously काम करते रहते सतत रूप से अपने लक्ष के पीछे पढ़ जाते है तो वह लक्ष परापत होता है और वह लक्ष अध्यात्मिक जगत में जिस शब्द उसे जाना जाता है उसको कहते हैं दर्शन किसी को जल्दी भी हो सकते हैं किसी को देर से हो सकते हैं किसी को पता ही देर से चला माननी जी ऐसा नहीं वो इनकेपिबल था पता ही नहीं था ऐसा भी होता है क्या आप समझ में आया तो आज से लग गए प्राप्ट कर लिए किसी बच्चे को आप नाइंध क्लास में बता दें यू पी एसी क्या होता है तो मेहनत करेंगा अपने लक्ष पर कामियावी हासिल कर लेगा जल्दी कर लेगा और किसी को पता ही 27 साल में चला तो अब उसके प तो देश, काल, परिस्थिती और पूर जनम के कर्म इस पर निर्भर करता है अधम मनुष्य को लंबा समय लगता है तब योग प्राप्त करता है मध्यम पुरुष को केवल गुरु एक बार टिका देता है अपने रस्ते चल देता है उसे योग क्या उशक्ता ही नहीं और उ पुरु से ही सीखा वह सब चला रहा है उसको इसमर्ती में है उसको बिल्कुल भी ज़रूत नहीं है तो ये जन्म जन्मांतर की क्रियाओं का परिडाम होता है हम जो भी कुछ आज कर पाते हैं जन्म आप सम विसलेशन करिए कर बहुत सारी चीज़ आपने सुनी भी नहीं प समर्तियां है जो विसमर्ति की चाहदर को या उसका जो धुआ है उसको चेरना चाहते है अब जिसको हिरू कर लेता है तो बहुत सारी चीज़ें इसी होती है जो पता ही नहीं हूती है लेकिन जब जाग गई सबेरा हो गया ये फ 001 003落कों से. पर लग गया उसके बीचे जब मैं साक्षर्टा के लिए काप कर रहा था 92 93 के बाद बहुत तेजी से चल रहा था उदर उसे पहले की बात है 88 89 की बात है तो मैं बहुत तेजी उसके बहुत तेजी काम कर दो हम भी उसमें लगते थे तो हम देखते थे कि मातजी आ रही है 60 साल 65 साल लाल टैन में पढ़ाईया हो रही है फिर वह पंच्छी लैट में हम वह तिदाते थे उसे और पढ़ रहे हैं और दो साल के अंदर अंदर हमारे हैं टार्गेट क्या दिया जाता था छोटा सथा टार्गेट जो यूजलिस था ह बस्ताक्षर करना सीखने, उससे क्या गलतियां होनी बंद हो जाएंगे, नहीं होंगी, लेकिन ख़िए वह विवेचना नहीं कर रहा हैं, लेकिन उसमें से कुछ लोग हैं से निकल के आए जो किताब धारा पर वहाँ पढ़ रहे हैं, और ना के बन किताब पढ़ रहे हैं, ब कलपनाओं में था, उमर क्या साथ, उनका सवेरा तब हुआ, जब यह सरकार की नहीती उन तक पहुंची, वॉलिंटियर्स उन तक पहुंचे, लेकिन उजाग रहे हो गए, निकल के, तो बहुत सारे कारण बनते हैं, कब हम जागते हैं, कर्म करते हैं और दर्शन पाते हैं, लेकिन टिका सब कुछ उसी तीन अक्षर पर है, दर्शन, यही दर्शन, और यह होता है, इश्वरियातों कह दो है नहीं, और है दिखेगा वश्य, और है दिखेगा, अलियो, आए, आभार, अन्याज़ को यह जारे हैं, और है व्चर पूश। आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपकी कृपा मुझ पर बरस रही है आप मुझे शक्ति दीजे आप मुझे भक्ति दीजे जिससे मैं आपके काजे कर सकूँ आपके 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 कर शांति ही, शांति ही, शांति ही